करनाल के करन स्टेडियम में काफी अर्से के बाद राजिय इस्तरिय एटलेट मीट का आयोजन किया गया है जिसमें पूरे परदेश एक खिलाडियों ने पहुच कर अपने जोहर दिखाई है एटलेटिक मीट आयोजन के परवक्ता ने जानकारी देते हुए बताया है कि अगा जिसके चलते आज यहां राजिस्तरिय खेल परतियोगिता में जो अवल बच्चे आएंगे उनको नैशनल लेवल पर खेलने का मौका मिलेगा उन्होंने बताया कि हरियाना के खिलाडी टोक्यो लंपिंग में भी बहतर परदशन करेंगे और मैडल जीत कर लाएंगे क्योंक उनकी प्राक्टिस भी परभावित हो रही थी परतु अब खेल के माजम से खिलाडियों को अपनी परतिवा का परदशन करने का बहतरीन मौका मिला है देख्यास रिपोर्ट में कितने समें से आप मैं तीन साल से बेर हूँ है तो आज कैसा था है आज वैसे पहले एक मेन पर इंजरी मेरे करें को से ओड़ कर्फ़ कर था कहां है मैं वानी सी अगता है सब्सक्राइब करता है इसमें सारे अथ्लेटिक्स की गेम थे लॉंग जंप रेसिस थी और शॉर्ट लॉंग सब डिपेंड करता था बट मेरा है तो क्या लगता है क्या नहीं था क्योंकि काफी प्लेयर्स किसी को करोना वाता है कोई वैसे फिजिकली डिसेबल था तो काफी लॉग्डाउन के जैसे काफी प्रॉप्लम हुई थी आप कितने समय से खेलने हैं मैंने जन्वरी से स्टार्ट करा था इसी साल से अब आप ने क्या हिला आज मैंने स्टेट के लिए मेरी फिर्स्ट पोजिशन है साथशी सोनी प्रक्स से जो ये दस वी हरियाना स्टेट जो है अथलेटिक चैंपियंशीप का है जिन आज करनाल के करम स्टेडियों में किया जा रहा है और ये 17-18 जुलाई से दो दिन का ये कार्यकरम है रखा है और इसके लिए मैं अभार पर कट करना चाहूंगा इस हरियाना अथलेटिक चैंपियंशीप के जो सेक्टरी हैं जो खिलाडी आगे चलकर इस देश की बागडोर संभालेंगे क्योंकि हरियाना की मिट्टी का इक्तिहास रहा है जिन्होंने भी इस मिट्टी में विजय परापत की उसने हिंदुस्तान पर राज़ किया चाहे वो राजनीती में हो या खेलों में हो इस मिट्टी ने बल्व खिलारी यहां पर शेकिंड आए उनके उच्वाविसे काम ना करता हूं क्या लगता काफी लंबे से मुझे करोना की मारी उसके बाद एक बार फिर से मैदान में उतरना अफ्राव होता है देखिए इसके लिए करोना का लिए जो बीच में आया था बच्चों ने इससे आपको बता दूँ यह खिलारी अब आगे चलकर पूरे वारत में अपनी परतिबागा यह जन डालार आएंगे इसका मराथा सुनी सागवाल आज यह दो दीव से हमारी जुनियर की 120 की स्टेट चैंपिंशिप है इस चैंपिंशिप के दोबारा 31 जुलाई को संगरूर में जुनियर फेडरेशन कप होना है उस फेडरेशन कप से वल्ड चैंपिंशिप होनी है हमारी सितमभर में उसकी टीम का चेहन होना है तो उसी का स्टैप वाइस्टेप यह स्टेट मीट है यहांसे जिन बच्चों का क्वालिफाई होगा तूल नेसनल मीट में जाएंगे वहां से जिनका क्वालिफाई होगा वर्ड चैंपियंशिप में नोरोभी केनिया में होने जा रही है वो तो हमें उमीद है हमारे अर्याना के ज्यादा है ज्यादा पच्छे इस मीट में क्वालिफाई करेंगे तो था वो नेशनल में भी क्वालिफाई करके वर्ड चैंपिय लिस्क ने तो उमीद है इस वर्ड चैंपिर्शिप में भी महरे याना के ज्जादा है ज्जादा बच्चे और स्टेटों से ज्जादा हमारे स्लेक्ट होंगे तो आज करनाल में दो दिवस्य एका था जी जी दो दिवस्य थी हमारी कुछ इवेंट कल वह थे शाम का और आज का सेशन है आज 100-400 मिटर है इसके हमारे बच्चे गिल्पुल आल इंडिया में जो स्प्रिंट्स है इसमें हमारे बच्चे टोप करते हैं क्यों उसे खेलिया यह स्परेश निवेंट होते हैं एक तो रेसिश होती है सारी एक जंप सोते हैं फरो होती है जंस में लोंग जंप ट्रिपल जंप पोल वार्ल्वाल्ट है थो में लेकिन जैसे काल के कान बच्चे रूखे हुए थे गरों में तो एकदम निकल के आयें और परफोर्मेंस भी ये नहीं कह सकते हैं आप करोना के कारण ये गर बेठे दे परफॉर्मेंश डाउन है परफोर्मेंस भी बहुत अच्छी आईए बच्चोंगी मेरा राजकुमार मिटान है अथलेटिक सर्याना का जर्रेणल सेक्टर हुँ है प्रेणल सेट्लाइ पार्ग, क्म्यूनिटी सेंटर, तुरंथ रिजिस्टी और प्रसेशन भी, कॉल 94660 34000